नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नए क्लास में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं जिन भी छात्रों का, यानी कि बीए के जिन भी छात्रों का पॉलिटिकल साइंस सब्जेक्ट है और उनका पेपर आने वाले दिनों में है, यानी 2022 में है, उनके लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस वीडियो में बहुत ही टॉप लेवल के क्वेश्चन और आंसर हम आप लोगों को बताने वाले हैं। तो वीडियो शुरू से लास्ट तक देखेंगे तो आपको एग्जाम में काफ़ी मदद मिलेगी। तो बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन आपको हम बताएंगे। पहला क्वेश्चन आज के इस वीडियो का है जो कि आप लोग ध्यान से समझेंगे, क्योंकि जो भी क्वेश्चन आंसर मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट और टॉप लेवल के, आपके एग्जाम में इसमें से एक दो क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आएंगे, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। पहला क्वेश्चन है कि चौरी चौरा कांड क्यों प्रसिद्ध है। आप सभी को जनरली क्वेश्चन के बारे में मालूम होगा। चलिए इसके आंसर के बारे में पढ़ते हैं। आप लोगों को एक स्टोरी के द्वारा हम बताएंगे जिससे आप लोगों के दिमाग में सेट हो जाएगी और आपको याद भी रहेगा, ठीक है। उत्तर में लिखा है कि गांधी जी द्वारा चलाया गया जा रहा, ठीक है, लिखा है कि गांधी जी द्वारा चलाया जा रहा असहयोग आंदोलन शांतिपूर्वक चल रहा था। ध्यान दीजिएगा, गांधी जी ने एक असहयोग आंदोलन चलाया था जो कि शांतिपूर्वक चल रहा था। पाँच फरवरी 1922 को गोरखपुर के चौरी चौरा नामक स्थान पर कांग्रेस द्वारा जुलूस निकाला जा रहा था। पुलिस ने जुलूस को रोकने का प्रयास किया, जिससे जनता और पुलिस में मुठभेड़ हो गई। ध्यान दीजिएगा, जब उसको रोकने का प्रयास किया गया तो जनता जो पब्लिक थी और पुलिस में मुठभेड़ हो गई, यानी कि आप आपस में दोनों में लड़ाई झगड़ा वाला माहौल बन गया, ठीक है। और लिखा है कि पुलिस भागकर पुलिस चौकी में छिप गई, यानी कि क्योंकि जनता बहुत थी और पुलिस कम थे तो पुलिस जो थी वो चौकी में छिप गई थी। इसके बाद उत्तेजित भीड़ ने पुलिस चौकी को घेर कर उसमें आग लगा दी, यानी कि जब बहुत सारी पब्लिक थी उनको उत्तेजित हो गई थी भीड़, तो उसमें क्या हुआ, उन्होंने चौकी में आग लगा दी, ठीक है। और लिखा है कि इस हिंसक कार्यवाही में एक थानेदार, ध्यान दीजिएगा, इस हिंसक कार्यवाही में एक थानेदार और 21 सिपाही जलकर राख हो गए थे। ध्यान दीजिएगा, चौरी चौरा कांड में 21 सिपाही और एक थानेदार जलकर राख हो गया था, यानी जल गए थे। इस हिंसक घटना से गांधी जी को बहुत आघात पहुंचा, ठीक है, यानी कि ये जब घटना घटी तो गांधी जी को इससे बहुत इम्पैक्ट, इनको बहुत आघात पहुंचा, जिसके कारण उन्होंने आंदोलन को स्थगित कर दिया। इन्हीं कारणों से चौरी चौरा कांड प्रसिद्ध है। तो सिंपल सा आंसर है, आप लोग को ऐसे ही याद हो गया होगा, मैं आपको बता रहा हूँ, सिंपल सा है कि चौरा जो आपके एग्जाम में आना ही कन्फर्म है, जहाँ तक नाइन्टी परसेंट चांसेस है, ठीक है। तो चौरी चौरा कांड क्यों प्रसिद्ध है, तो आप लोगों को लिख देना कि गांधी द्वारा चलाया जा रहा असहयोग आंदोलन शांतिपूर्वक चल रहा था, तो बीच में क्या हुआ, पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस को गोरखपुर के चौरी चौरा नामक स्थान पे कांग्रेस द्वारा जुलूस निकाला जा रहा था, जिसमें कि कुछ जनता और उसमें मुठभेड़ हो गई, और फिर जनता पब्लिक जो थी वो ज़्यादा थी, और फिर जो पुलिस थी उनकी जो संख्या कम थी, तो वो लोग चौकी में जाके छिप गए। तो जनता का जो उत्तेजित था, उत्तेजित थे, तो उन्होंने चौकी में आग लगाई, जिसमें इतने सिपाही और इतने जो थानेदार थे वो आ, मतलब कि जलकर राख हो गए, तो जिससे गांधी जी को आघात पहुंचा, तो इस आंदोलन को स्थगित कर दिया उन्होंने। इन्हीं कारणों से चौरी चौरा कांड प्रसिद्ध है। सिंपल सा आंसर, आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा, ये गारंटी मैं ले रहा हूँ, मुझे भरोसा है कि आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं इसी तरह के नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा।
लिखा है कि गांधी इरविन समझौता कब हुआ? तो गांधी इरविन समझौता कब हुआ है तो उसके बारे में समझते हैं। आंसर में लिखा है, यानी उत्तर में लिखा है कि सन 1930 में हुए गोल मेज सम्मेलन का कोई नतीजा नहीं निकला। एक 1930 में गोल मेज सम्मेलन हुआ था, जिसमें भाई कोई ना कोई सम्मेलन होता था, कोई ना कोई उसका मकसद होता है, यानी कोई भी काम करते हैं या फिर मीटिंग होती है तो उसका थोड़ा बहुत ना कहीं ना मकसद होता है, ठीक है। तो वही इसी तरह इसमें भी बताया जा रहा है 1930 में हुए गोल मेज सम्मेलन का कोई नतीजा नहीं निकला, कोई भी उसका अर्थ नहीं निकला, क्योंकि कांग्रेस ने सम्मेलन में भाग नहीं लिया, यानी कि जो कांग्रेस ने सम्मेलन में जो हुआ था उसमें भाग नहीं लिया। तब अंग्रेजों ने सोचा कि कांग्रेस के बिना किसी भी नतीजे पर नहीं पहुंचा जा सकता, यानी कि वहाँ पर अंग्रेजों को आइडिया लग गया कि विदाउट, यानी कि बिना कांग्रेस के नतीजे पर किसी भी नतीजे पर पहुँचा नहीं जा सकता। तो यहीं पर लिखा है कि ब्रिटिश सरकार के आदेश पर, ठीक है, ब्रिटिश सरकार के आदेश पर वायसराय, ठीक है, वायसराय लॉर्ड इरविन और गांधी जी के मध्य 5 मार्च 1931 को एक समझौता हुआ, जिसे गांधी इरविन समझौता के नाम से जाना जाता है। तो आप लोगों को ये भी क्वेश्चन का आंसर आसानी से समझ में आ गया, क्योंकि मैं वही भाषा में वही क्वेश्चन एकदम सिंपल भाषा वाले समझाने का प्रयास करता हूँ, जिससे आप लोगों को आसानी से समझ में आ जाए, ठीक है। तो ये आप लोगों को ये भी आंसर आप लोगों को आसानी से समझ में आ गया होगा, ठीक है। 5 मार्च 1931 को एक समझौता हुआ गांधी जी के बीच, ठीक है, ठीक है, समझौता हुआ वायसराय लॉर्ड रविन, ठीक है, इरविन और गांधी जी के मध्य, ठीक है। तो ये हुआ था 5 मार्च 1931 को, उसी समझौते के गांधी इरविन समझौता के नाम से जाना जाता है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कौन सा लिखा है कि पूना समझौता क्या है? तो पूना समझौता क्या है, इसका वर्णन करना है। चलिए पढ़ते हैं क्या है इसके बारे में। लिखा लिखा है कि द्वितीय गो, गोल मेज सम्मेलन में अंग्रेजों ने एक और चाल चली। ध्यान दीजिएगा, द्वितीय जो गोल मेज सम्मेलन हुआ था उसमें अंग्रेजों ने एक और चाल चली मुसलमानों के लिए, ठीक है, पृथक निर्वाचन की व्यवस्था तो 1919 ईस्वी के अधिनियम द्वारा पहले से ही थी, ठीक है। लिखा है मुसलमानों के पृथक निर्वाचन की व्यवस्था तो 1919 के अधिनियम द्वारा पहले से ही थी। अब उन्होंने हिंदुओं को फूट डालने के उद्देश्य से हरिजनों के लिए भी अलग निर्वाचन की व्यवस्था की। गांधी जी को इस निर्णय से बहुत आघात पहुंचा, यानी कि जब कोई काम नियम कानून से नहीं हो रहा है तो उसमें किसी जो भी उसमें का लीडर होगा या हेड होगा तो उसको कहीं ना कहीं घात पहुंचेगी। जैसे कि आपके घर पे हो, घर फैमिली ले लीजिए, ठीक है, तो फैमिली का जो मैं यानी कि जो हेड होगा, ठीक है, तो उसमें क्या होगा, अगर जो बच्चे होते हैं अगर आपस में वो कुछ करेंगे, ठीक है, गड़बड़, तो उससे क्या होगा, फैमिली जो मेंबर हेड होगा घर का उसे ठेस तो पहुंचेगी। तो इसी तरह उसमें भी एक कुछ मामला हुआ जिससे गांधी जी को काफ़ी ठेस पहुंची, यानी आघात आघात इनको पहुंचा।
और उन्होंने आमरण अनशन आरंभ कर दिया। किंतु अंत में हरिजन नेता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर और गांधी जी के मध्य 1932 में, ठीक है 1932 ईस्वी में यूना में समझौता हो गया, जो यूना फैक्ट या यूना समझौता कहलाता है, ठीक है। तो ये हुआ था 1932 ईस्वी के बीच में भीमराव अंबेडकर और गांधी जी के मध्य हुआ था, जिसको हम यूना में समझौता हुआ था, तो ये पूना पैक्ट या पूना समझौता के नाम से कहलाता है या फिर कहते हैं, ठीक है। और लिखा है कि पूना समझौते के अनुसार हरिजनों के लिए विधानमंडलों में स्थान सुरक्षित कर दिए गए, किंतु पृथक निर्वाचन का निर्णय समाप्त कर दिया गया। गांधी जी की यह एक महान विजय थी। तो ये कुल मिला के रही पूना समझौता क्या है और इसके बारे में इसका संक्षिप्त वर्णन जो आप लोगों को समझ में आ गया होगा, ठीक है, याद हो गया। चलिए देखते हैं नेक्स्ट, एक दो बार क्वेश्चन को और दो तीन बार आप लोग क्वेश्चन का आंसर पढ़ लीजिएगा तो आसानी से पूरी तरह समझ में आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिखा है कि माउंटबेटन योजना पर संक्षिप्त निबंध लिखिए। तो माउंटबेटन योजना क्या है, इसके बारे में संक्षिप्त निबंध का क्या मतलब है समझते हैं, ठीक है। वीडियो में लिखा है कि 23 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को, ध्यान दीजिएगा, 23 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को माउंटबेटन भारत के वायसराय बने, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, वायसराय बने। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री एटली ने कहा कि भारतीयों को सत्ता माउंटबेटन के हाथ से सौंपा सौंप दिया जाएगी। लॉर्ड माउंटबेटन ने पंडित नेहरू, ठीक है, पंडित नेहरू और सरदार पटेल से पाकिस्तान की मांग स्वीकार करने की बात कही। सांप्रदायिकता से बचने के लिए उन्होंने विभाजन की मांग को स्वीकार कर लिया। भारत विभाजन की योजना को कांग्रेस ने जब स्वीकार कर लिया तो माउंटबेटन 8 मई उन्नीस सौ सैंतालीस को ब्रिटेन गए और लौटकर 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को अपनी योजना प्रकाशित की। इस योजना में भारत और पाकिस्तान दो अलग-अलग राज्यों की स्थापना की गई, ठीक है, सॉरी, यहाँ पर लिखा है कि पाकिस्तान दो अलग-अलग राज्यों की स्थापना की बात स्वीकार की गई। माउंटबेटन के दबाव के कारण 9 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को जिन्ना ने भी इस योजना को स्वीकार कर लिया। यद्यपि इसमें उन्हें वही भाग दिया गया जो, ठीक है, यद्यपि इसमें उन्हें वही भाग दिया गया जो सी ए फार्मूला द्वारा 1944 में दिया जा रहा था, ठीक है, जिस जिन्ना ने लंगड़ा और दिम, ठीक है, दीमक लगा कहकर ठुकरा दिया, यानी कि जिस जिन्ना ने लंगड़ा और दीमक लगाकर, ठीक है, लगा कहकर कि दीमक और लंगड़ा कहकर इन्होंने उसको ठुकरा दिया था, ठीक है। तो ये कहलाता है माउंटबेटन की जो योजना थी वो उस इस प्रकार थी, जो कि इसका संक्षिप्त वर्णन या निबंध था। तो आप लोगों को ये भी आसानी से समझ में आ गया होगा, दो तीन चार बार पढ़ लीजिएगा, आंसर समझ में आ जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि भारत में उग्रवादी, ध्यान दीजिएगा, भारत में उग्रवादी आंदोलन, तो भारत में उग्र आंदोलन का क्या है इसके बारे में चलिए थोड़ा समझ संक्षिप्त में समझते हैं। लिखा है कि भारत में उग्रवादी आंदोलन का प्रारंभ 1906 में हुआ और यह 1919 तक चला। भारतीय राजनीति में महात्मा गांधी के पदार्पण के साथ उग्रवादी आंदोलन का अंत हुआ। क्रांतिकारियों को बम, पिस्तौल, राजनीतिक हत्याओं और राजनीतिक डकैतियों में विश्वास था। इस युग में आंदोलन का नेतृत्व नवयुवकों के हाथ में आ गया। ये नवयुवक क्रांतिकारी थे। तो आप लोगों को उग्रवादी जो आंदोलन था, ठीक है, इसका जो प्रारंभ है 1906 से, से में हुआ और ये 1919 तक चला था, ठीक है, जिसमें भारतीय राजनीति में महात्मा गांधी के पदार्पण के साथ उग्रवादी आंदोलन का अंत हुआ था। ओके, इसमें क्रांतिकारियों ने बम, पिस्तौल, राजनीतिक और हत्या और डकैतियों में विश्वास था। इस युग में जो नौकों का हाथ आ गया, नौ क्रांतिकारी जो थे वो थे लाल, बाल और पाल। तो ये रहे हैं जो क्रांतिकारी थे, जो उनकी नौ युवक थे उस समय, ठीक है। भारत में उग्रवादी आंदोलन इतने से इतने बीच चला और इसके बीच का इनके मध्य, ठीक है, इसके हिसाब से यानी कि इनके मध्य इसका अंत हुआ या फिर आप कह सकते हैं ये समाप्त हुआ, ठीक है। चलिए आई होप समझ में आ गया होगा, एक दोबारा आंसर पढ़ लीजिएगा, आसानी से आ जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में नर्मदल क्या है, नर्मदल के बारे में समझाइए। तो चलिए देखते हैं नर्मदल क्या है, कैसे क्या है, समझते हैं। लिखा है स्वतंत्रता आंदोलन में दो विचारधाराएं थी, नरम दल और गरम दल। ध्यान दीजिएगा, स्वतंत्रता आंदोलन की दो विचारधाराएं थी, तो नरम दल और दलम दल, ठीक है, गरम दल। सन 1905 तक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में नरम, ठीक है, नरम दल का प्रभाव था। 1907 में उग्रवादियों का प्रभाव आ गया, ठीक है। नरम दल के नेता शांत प्रिय थे, वे अपने अधिकारों की मांग कर रहे थे। इनके मुख्य विचार निम्न हैं। चलिए इनके मुख्य जो विचार थे या फिर जो ठीक है, इनके जो विचार थे वो क्या थे, चलिए देखते हैं। पहला है वो है, ठीक है, पा, ठीक है, आप लोग ध्यान दीजिएगा। पहला है, आप लोग पॉइंट वाइज करके इसमें दिया गया है, आपके क्वेश्चन जब पूछा जाएगा तो इसी तरह आप लोग भी आंसर में पॉइंट वाइज करके ही लिखिएगा, ठीक है। लिखा है पाश्चात्य सभ्यता के समर्थक, दूसरा है ब्रिटिश शासन में आस्था, तीसरा है क्रमिक सुधारों में विश्वास, और तीसरा है वैधानिकता में विश्वास, चौथा है अंग्रेजों की न्यायप्रियता में विश्वास, छठवां है ब्रिटेन के साथ संबंध भारतीय हित में, और सातवां है हिंदू मुस्लिम एकता में विश्वास, और आठवां है देश की सेवा, और नौवां स्वतंत्रता से ही मानव प्रगति संभव। तो ये रहे इनके मुख्य विचार जो कि आपके सामने न्यूनवत थे। तो आई होप ये भी आप लोगों को समझ में आ गया होगा, ठीक है। भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में जो कितने न, ठीक विचारधाराएं थी, नरम गरम दल थे, ठीक है, दोनों थे, और दोनों के बारे में मैंने आप लोगों को थोड़ा संक्षिप्त जो कि आंसर के हिसाब, क्वेश्चन के हिसाब से आंसर था वो मैंने आपको बता दिया। ये भी समझ में आ गया होगा, पॉइंट वाइज करके आप लोग लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ लेते हैं। लिखा है कि भारत छोड़ो आंदोलन का महत्व क्या है, महत्व के बारे में बताइए। चलिए इसके बारे में भी थोड़ा समझ लेते हैं। लिखा है कि भारत छोड़ो आंदोलन ने भारतीयों में एक ऐसी अपूर्व जागृति उत्पन्न कर दी जिससे ब्रिटेन के लिए भारत का, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, जिससे ब्रिटेन के लिए भारत पर लंबे समय तक शासन कर पाना मुश्किल हो गया। एसी बनर्जी के अनुसार इस विद्रोह के परिणाम स्वरूप अधिराज्य की पुरानी मांग सर्वथा समाप्त हो गई और उसका स्थान पूर्ण स्वतंत्रता की मांग ने ले लिया। इसी आंदोलन ने भारतीय स्वतंत्रता के लिए पृष्ठभूमि तैयार की थी। अगस्त क्रांति अत्याचार एवं दमन के विरुद्ध भारतीय जनता का विद्रोह था। यह क्रांति जनता से उत्पन्न नवीन उत्साह तथा गरिमा की सूचक थी। ठीक है, इसी आंदोलन के कारण अमेरिका तथा ब्रिटेन में जनमत इतना अधिक भारत के पक्ष में हो गया कि अंग्रेजों को विवश होकर भारत छोड़ना पड़ा। तो ये रहा भारत छोड़ो आंदोलन का मुख्य महत्व, जो कि किस वजह से और कैसे जो अंग्रेज जो थे वो भारत छोड़ के चले गए। तो ये रहा भारत छोड़ो आंदोलन के बारे में थोड़ा संक्षिप्त जानकारी। ठीक है, हालांकि अगर विस्तृत में आ जाए या लघु में आ जाए तो आपको बहुत सारी डिटेल में लिखना पड़ेगा, लेकिन जब ये क्वेश्चन आपको शॉर्ट में पूछा जा रहा है, नहीं अति लघु उत्तर में, तो ज़्यादा डिटेल में नहीं देना है। मेन पॉइंट लिख के लिख देना है कि ठीक है, मेन पॉइंट लिख करके लिख देना है कि इसी आंदोलन के कारण अमेरिका तथा ब्रिटेन में जनमत इतना अधिक भारत के पक्ष में हो गया कि अंग्रेजों को बेहोश होकर भारत छोड़ना पड़ा। तो आज की इस वीडियो में इतने टॉप लेवल के क्वेश्चन थे। आपके एग्जाम में इनमें से एक दो क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आना, ये मैं जहाँ कहूँ जहाँ लिख दूँ। तो ये क्वेश्चन सारे आप लोग पढ़ लीजिएगा, रट लीजिएगा, काफ़ी हेल्पफुल है। और नेक्स्ट वीडियो हम मिलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ और नेक्स्ट सीरीज के साथ। आप लोग को कौन से सब्जेक्ट का मॉडल पेपर चेक कमेंट में बताएं और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Telegram चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे, उससे भी ज्वाइन हो सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए।